हिमाचल में कांग्रेस के लिए राहत की बात है। हिमाचल में प्रतिभा सिंह जी की अध्यक्षता में कांग्रेस जीत गई है। प्रतिभा सिंह जी हमारे साथ हैं। एक बुरा दौर रहा, वीरभद्र जी नहीं रहे, फिर बाई Election लड़ी, बाई Election मंडी जीती और अब उनके नेतृत्व में प्रचार किया और कांग्रेस सत्ता में वापस आई है। प्रतिभा सिंह जी, आ, पूरे दिन आपके साथ लोग, मोहब्बत, भावनाएं, आंसू, कैसा फील कर रही हैं?
It is a very emotional moment because we saw this kind of atmosphere when Virbhadra Singh ji was alive. जब भी वो जीतते थे, दोबारा से कांग्रेस को सत्ता में लाते थे, तो ऐसा माहौल घर पे हुआ करता था। आज भी वैसा ही माहौल हमको घर पे देखने को मिला। हम आभारी हैं हिमाचल प्रदेश की जनता का, जिन्होंने ये मैंडेट दिया और जिन्होंने वीरभद्र सिंह जी के नाम पर वोट दिया और एक श्रद्धांजलि के तौर पर उन्होंने कहा कि हम वोट देंगे, और ये पार्टी लाइन से ऊपर उठकर हमको मैंडेट मिला है। इसमें दूसरी पार्टियों के लोगों ने भी हमको सहयोग दिया। उन्होंने भी कहा कि वीरभद्र सिंह जी का मुकाबला नहीं था, जिस तरीके का प्रेम, जिस तरीके के काम उन्होंने किए हैं, उसको हम लोग भी भुला नहीं सकते। तो we will also.
Ma'am, हमने देखा है कि जब मंडी उपचुनाव लड़ना था, कई लोगों से पूछा गया लड़ेंगे, फिर आपने कहा नहीं मैं लड़ूंगी। आला कमान ने, आला कमान ने कहा, मान ने पूछा, आला कमान ने पूछा,
नहीं नहीं, मैंने नहीं कहा, ये आला कमान ने कहा कि आप लड़ो। मैंने पहले ना की थी because it was very traumatic for me to fight that election, क्योंकि अभी तो वीरभद्र सिंह जी को जाके दो महीने भी नहीं हुए थे और फिर चुनाव के मैदान में उतरना उतरना मेरे लिए कोई बड़ा आसान कार्य नहीं था। मैंने उनको मना किया, बट they said कि it is high command's order to you and you see if you have to. I obeyed the order. I fought that uh, election under very difficult situations and I, um, by the grace of God and our deity Ma Bhima Kali, I was successful in that. And then Priyanka ji saw and she also have, must have seen कि वीरभद्र सिंह की लेगेसी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। उन्होंने मुझे पार्टी का अध्यक्ष बनाया और उनका भी मैं बहुत आभार प्रकट करती हूँ। Priyanka ji came, she gave her full time, she was here, she was residing here. तो उन्होंने कितनी जनसभाएं की हैं जिसका बहुत अच्छा प्रभाव हिमाचल की जनता पर पड़ा और उन्होंने भी मैंडेट दिया, उनके भी हम आभारी हैं। Rahul ji was in his Bharat Jodo Yatra, but when we joined him in Indore in his Bharat Jodo Yatra, he also told me, I told him, Rahul ji, we are winning him Himachal.
hmm,
He says, oh, very good, very good, congratulations to you. Because it was one, हाँ मैंने बोला कि when we win, you must come and we'll celebrate together.
आपने बोला भी उन्हें आने के लिए। Ma'am आप देखिए एक डिफिकल्ट एक एक
अब देखो, मैं एक बात ये भी कहना चाहती हूँ कि हाई कमांड ने शुक्ला जी को यहाँ पर प्रभारी बनाया।
हाँ।
Shukla ji also played a very very positive role.
बिल्कुल बिल्कुल।
He helped us in every matter. It was not a difficult Easy election to win because इसमें बहुत से कॉन्स्ट्रेंट्स थे, बहुत से कॉन्स्ट्रेंट थे। We were not financially so well off. Shukla ji जहाँ भी हम उनको बोलते थे हमारी मदद करो, हमें आपकी आवश्यकता है, तो he helped us in every front, in every front, whether it was helping the candidates, whether it was doing whatever we asked him, he did it for us.
हम्म।
और उसी तरह से हमारे तेजिंदर बिट्टू जी भी यहाँ आए थे, उनके थ्रू भी हमने अपनी ग्रीवेंसेस उनके समक्ष रखी और उन्होंने हमारी मदद, भरपूर मदद।
काफी वो करे। ठीक है मैम। मैम देखिए, अब अब एक कठिन सवाल आपसे। अब हमने देखा है कांग्रेस में अक्सर ये हो जाता है कि चुनाव जीतने के बाद कुछ लीडरशिप लीडरशिप क्राइसिस हो जाती है। आप बहुत स्ट्रांग लीडर हैं, 36 सीटों पर वीरभद्र जी ने 2012 में सरकार बनाई थी। आप, मुझे पता है आप कह रही हैं कि हाईकमान जो कहेगी वो मैं करूंगी, लेकिन बहुत सीधा सा सवाल है और NDTV पर जो तमाम दर्शक देख रहे हैं आपको, जो कांग्रेस की लीडरशिप देख रही है या बीजेपी के हिमाचल के लोग हैं, प्रतिभा सिंह जी क्या एक कंटेंडर हैं?
हम्म।
प्रतिभा सिंह जी क्या एक कंटेंडर हैं सीएम के लिए? क्या एक मुख्यमंत्री का चेहरा, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष आप हैं।
देखिए, मैंने आपको कहा ना कि जो जो हाई कमांड ने कहा मैंने किया। अगर हाई कमांड कहेगी कि हमने आपको Election लड़ने के लिए बोला, आपने लड़ा, आप जीती, आपको प्रदेश का अध्यक्ष बनाया, आपको जा बोला कि फील्ड में जाओ काम करो, अड़सठ के अड़सठ हलकों का दौरा करो, आपने वो मुझे बोला, मैंने वो किया और आज जिताकर पार्टी को लाए हैं। अगर वो कहेंगे कि आगे अगली जिम्मेवारी में हम आपको देना चाहते हैं तो that also I will accept the challenge.
आपने कहा कि वीरभद्र सिंह जी की लेगेसी को इग्नोर नहीं करना चाहिए।
नहीं किया जा सकता ही नहीं है, because this Himachal Pradesh is a emotional state.
हम्म हम्म।
ये और स्टेटों से नहीं आप कंपैरिजन कर सकते कि जी गोवा में ऐसा हुआ, वहाँ ऐसा हुआ। Himachal Pradesh is totally different. पहाड़ी क्षेत्र है, यहाँ के लोग बड़े इमोशनल है और उनका जो जुड़ाव इस फैमिली से रहा है वो सदियों तक चलेगा।
चलिए आखिरी सवाल मैम, कब विधायक बैठेंगे? आप लोग, मुझे पता भी जीते हैं आप लोग, क्या कल परसों में चंडीगढ़ बैठने वाले हैं?
हाँ बिल्कुल ऐसा ही सोच रहे हैं। और चंडीगढ़ हमने इसलिए तय किया है, I have told you very frankly कि because it's accessible to everybody.
कल परसों।
अब जब चंबा से शिमला आएगा उसको कितने घंटे लगेंगे? ट्वेल्व आवर्स है ना।
हम्म
तो जो जिसने कांगड़ा से आना उसको भी सात आठ घंटे लगेंगे। तो why not come to a point where it is half way journey. हमको ढाई घंटे लगेंगे यहाँ से चंडीगढ़ पहुँचने में, किसी ने रामपुर से पहुँचना है, किसी ने किन्नौर से पहुँचना है, किसी ने कांगड़ा से पहुँचना है, किसी ने कहाँ। तो एक सेंट्रल पॉइंट हो जो सबको ईजिली एक्सेसिबल हो और पाँच छः घंटे का सफ़र तय करके वो पहुँच जाए।
हम्म
हमने बैठ के बातचीत ही करनी है आपस में, विधायकों का राय लेनी है कि क्या चाहते हैं आप, क्या होना चाहिए।
ठीक है, फीडबैक।
For that we are meeting again. It is no big deal that we are meeting in Chandigarh और we are being taken to अच्छा, not at all, not at all.
hmm वो अब बीजेपी से कोई खतरा नहीं है, मुझे पता है उनका। Ma'am शुभकामनाएं आपको और उम्मीद है कि जो आखिरी अब एक परीक्षा आपकी बची है या मुख्यमंत्री बनाने की या अगर पार्टी कहे बनने की भी, तो परीक्षा भी आप सफलतापूर्वक पूरी करेंगे, क्योंकि जयराम ठाकुर कह रहे हैं कि मैं अपनी हार स्वीकार कर चुका हूं और एक मजबूत विपक्ष की तरह बीजे कांग्रेस से कठिन सवाल पूछता रहूंगा। तो हम भी मैम के साथ आते रहेंगे, जाते रहेंगे और उम्मीद है कि जो जनता की भावनाओं की बात की वो आला कमान भी सुने। तो फिलहाल प्रतिभा जी हमारे साथ थी, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया प्रतिभा जी।
Thank you.
अश्विनी मेहरा के साथ Saurabh Shukla, NDTV.